नमस्कार, आप देख रहे हैं South Block Digital और मैं हूं आशीष कुमार। दिल्ली की एक और समस्या जो कि है Traffic. Traffic दिल्ली में इतना ज़्यादा कभी कभार हो जाता है कि आप परेशान हो उठते हैं, आप ऑफिस जाने के लिए लेट हो जाते हैं या फिर कोई आपका महत्वपूर्ण काम है उस पर लेट हो जाते हैं। और यदि जाम सुबह नौ बजे से लेकर जो है ग्यारह बजे के बीच में लग जाए तब तो एक तरह से आफत ही आन पड़ती है। आखिर दिल्ली ऐसे शहरों में यह समस्या क्यों है और समस्या है तो उसका समाधान करने के लिए जो दिल्ली की केजरीवाल सरकार है वो कितनी आगे आती है, ये मैं आप पर ही छोड़ता हूं। आज मैं एक मुद्दे की बात करने जा रहा हूं जो कि Traffic से जुड़ा है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि Traffic दिल्ली की एक बड़ी समस्या है। दिल्ली में आपको डीटीसी की बसें हैं, तमाम तरह की गाड़ियां हैं, मेट्रो है, लोकल ट्रेनें हैं, वो भी हैं, लेकिन दिल्ली का Traffic कंट्रोल नहीं होता है। लेकिन एक इलाका दिल्ली में ऐसा है जो कि अक्सर आप देखेंगे कि वहां पर traffic jam लगा ही रहता है। ये जो एरिया है आपको आईएसबीटी का chandgi ram akhada से लेकर हनुमान मंदिर और लाल बत्ती जो यहाँ पर है आपको मजनू का टीला, ये जो एरिया है यहाँ पर आप अगर सुबह सात से के सात बजे के बाद भी अगर आप पहुंचेंगे, आठ बजे के बाद, लंबा जाम, लंबा Traffic आपको मिलता दिखाई देगा। और इसमें Traffic लग जाना किसी का कसूर नहीं होता, लेकिन यहां पर कसूर अगर आपको मैं बताऊं तो दिल्ली की केजरीवाल सरकार का ही है। क्योंकि अक्सर आप देखेंगे कि यहां पर पानी के जो टैंकर होते हैं, दिल्ली में इतना ज्यादा पॉल्यूशन है और पॉल्यूशन को कम करने के लिए जिस प्रकार से जो पानी का छिड़काव किया जाता है और जिस प्रकार से स्प्रे किया जाता है आपको पेड़ों पर या फिर जो आ, सड़क के किनारे जो छोटे मोटे जो पौधे होते हैं उन पर, या फिर जो धूल जमी होती है सड़क पर उसे साफ किया जाता है, तो ये सफाई रात को होनी चाहिए, लेकिन ये दिन में होती है, वो भी सुबह के समय, जिस समय की पीक आवर होता है। आप ऑफिस जा रहे होते हैं, अपने काम पर जा रहे होते हैं या फिर किसी से मिलने जा रहे होते हैं, या भाई कई तरह के काम रहती है, तो सुबह का टाइम जो होता है वो काफी मुश्किल भरा होता है। लोग आ, काफी तेजी में रहते हैं, आप घर से लेट हो गए हैं, ऑफिस लेट पहुंचेंगे तो बॉस की डांट भी पड़ सकती है, कई सारी चीजें हैं। लेकिन ये सोचने की बात है कि आखिर दिल्ली की केजरीवाल सरकार जो है, आप अगर जो है साफ सफाई करवाते हैं सड़कों की या फिर जो है कोई भी कार होता है तो आप उसे सुबह क्यों करते हैं? ये काम रात को हो जाना चाहिए। पानी के टैंकर जो है ईडीएमसी के हैं या फिर आपको एमसीडी के हैं, ये सारी चीजें सुबह के समय होती हैं, लंबा जाम लगा रहता है। आए दिन आपको खबरें आप सुन रहे होंगे, देख रहे होंगे, पढ़ रहे होंगे कि जो है अब जाम मुक्त हो जाएगा। ये जो चंदगीराम रोड इलाका है, इसके अलावा जो आपको मजनू का टीला है, आईएसबीटी है, जो लाल बत्ती है आपको, तो वहां पर जो जाम इस एरिया में लगता है आप परेशान हो उठेंगे। आप तमाम तरह के आपको वादे जो है वो एमसीडी द्वारा देखने को मिलेगा, उसके अलावा जो है आपको दिल्ली की केजरीवाल सरकार द्वारा देखने को मिलेगा। तो अब एमसीडी में जो है वो दिल्ली की केजरीवाल सरकार है। इससे पहले जो बीजेपी थी वो भी इस समस्या को समाधान नहीं कर पाई। और जैसा कि अब बार-बार केजरीवाल कहते थे कि अगर हमें एमसीडी की सत्ता मिल जाए, हम एमसीडी में आ जाएं तो दिल्ली को स्वच्छ निर्मल बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ेंगे। लेकिन स्वच्छ निर्मल बनाने का कि दावा दिल्ली की केजरीवाल सरकार का कितना सफल हो पा रहा है। इस बात पर अगर आप ध्यान देंगे, अगर आप सोचेंगे तो आपको पता चलेगा। लेकिन आपका एक सवाल ये भी होगा कि अभी तो केजरीवाल सरकार को आए हुए कुछ ही दिन हुए हैं एमसीडी में, इससे पहले तो बीजेपी थी, जो कि आपकी जायज बात है। लेकिन अभी के हाल ही के दिनों में जिस प्रकार की समस्या, ये जो आपको मैं बताना चाहूंगा कि चंदगीराम अखाड़ा रोड है, आईएसबीटी मजनू का टीला और हनुमान मंदिर से लेकर जो शमशान घाट तक का जो वो रोड है पूरा, आपको आईएसबीटी का रिंग रोड उस साइड से, वहां पर तमाम तरह की परेशानियां हैं। सबसे बड़ी परेशानियां South Block Digital को भी जो है कई सारे जो हैं आपको इस संबंध में ईमेल्स आते रहते हैं, लगातार चीजें आती रहती हैं कि यहाँ पर काफी जाम रहता है, आप इस पर आवाज उठाएं, आप इस पर बोलें, क्योंकि वो जाम से लोग परेशान हैं। रोजाना अगर किसी का 40 से 45 मिनट जो है अगर वो खराब होगा तो उससे लोग परेशान हो ही जाएंगे। घंटों जाम लगा रहता है। जाम की समस्या दिल्ली में कहाँ कहाँ है, अगर इसकी बात करें तो राजधानी दिल्ली में एक तरह से जाम की समस्या हर जगह है, लेकिन अब जैसा कि सड़कें उस तरह की बना दी गई हैं और इसके अलावा जो आपको गुड़गांव से जब आप एंट्री करते हैं, गुरुग्राम से एंट्री करते हैं दिल्ली की ओर या फिर नोएडा की तरफ से आते हैं तो भी आपको जाम मिलता है, लेकिन वहां पर Traffic जो है इस कारण से नहीं रुक रहा है। दरअसल यहाँ जो ये चंदगीराम रोड इलाका है, आईएसबीटी से लेकर हनुमान मंदिर तक का जो शमशान घाट का रोड है, ये जो पूरा एरिया है, यहाँ पर सीधे सीधे तौर पर जो है वो केजरीवाल सरकार को जिम्मेदार ठहरा रहे हैं लोग। लोग कह रहे हैं कि ये परेशानी तब हो रही है जब ये पानी के टैंकर सुबह सुबह जो है वो छिड़के जा रहे हैं पेड़ों पर, पानी जो है वहां पर डाला जा रहा है, साफ सफाई रोड की दिन में की जा रही है, 9 बजे के करीब की जा रही है, सुबह के 9 बजे जो कि ऑफिस का टाइम होता है, तो इस समय ना किया जाए, लोग परेशान है। और केजरीवाल सरकार को ये सोचना चाहिए, समझना चाहिए कि ये सम, ये समय जो है वो सफाई का नहीं है। अगर आप सफाई कराना ही चाहते हैं, पानी का छिड़काव करना चाहते हैं, रात के समय में करें, जब Traffic कम हो जाता है, लोग अपने घर को चले जाते हैं, ऑफिस से लोग घर पहुंच जाते हैं, तो वो समय जो है, वो जो रात का समय है, उस समय साफ सफाई होनी चाहिए, ये लोगों की मांग है। और इसी प्रकार से जो है, जिस प्रकार से पूरी दिल्ली में जाम लगता है, कई जगह पे आप देखेंगे कि यही समस्या है, सुबह के समय में साफ सफाई, यानी कि जब आपको जरूरत है कि आप जल्दी पहुंचें, जल्दी पहुंचें अपने काम पर, अपने कार्यालय में या फिर अपने जरूरी के लिए, तो आप Traffic में फंस जाते हैं। Traffic में सिर्फ लोगों को ही परेशान नहीं होना पड़ रहा है। अब यहां गौर कीजिए, अगर Traffic लगता है तो उसमें एम्बुलेंस भी फंसती है, फायर ब्रिगेड की गाड़ियां भी फंसती हैं, जो कि परेशान होती है। अब बताइए कि जो एम्बुलेंस में बीमार है, जो मरीज है, अगर वो देर होगा तो उसकी जान भी जा सकती है। फायर ब्रिगेड अगर लेट हो जाएगा तो उससे भी जो है परेशानी बढ़ जाएगी। तो इन सब चीजों को दिल्ली की केजरीवाल सरकार को ध्यान देना चाहिए कि इस समय आप जो है सफाई, ये जो चंदगीराम इलाका है, यहाँ पर जो आईएसबीटी से लेकर हनुमान मंदिर और शमशान घाट का जो ये पूरा मजनू का टीला, ये जो आप देख रहे हैं ये रोड, आप भी गुजरते होंगे वहां से, वहां काफी ज्यादा जाम लगा रहता है और इस पे दिल्ली की केजरीवाल सरकार को ध्यान देने की जरूरत है। सिर्फ वादे करने से जो है वो नहीं होगा। आपको एमसीडी की सत्ता चाहिए थी, दिल्ली की जो जनता है उसने आपको अब एमसीडी की भी सत्ता दे दी है। आप दिल्ली में सरकार में भी हैं तो आप कुछ करें। दिल्ली की केजरीवाल सरकार से जो है ये लोगों की अपील है। कैमरा पर्सन कनिष्क के साथ आशीष कुमार, नई दिल्ली, South Block Digital.